बने रहना है या नहीं और ये कि उन्हें पत से हटाना है ये अधिकार LG का है और राश्पती का है और LG को अदालत को इसला नहीं दे सकती उन्हें को इस मामले पर नर्णे लेना होगा ये आज दिल्ली हाई कोट से कहा गया जो कि केजरिवाल के लिए एक बड़ी राहत है इध संदेश को भी उनकी पत्नी सुनीता केजरिवाल ने पढ़कर सुनाया है अर्विंद केजरिवाल का ये संदेश इजवार आम आदमी पार्टी के विधायकों के लिए है और जनता को राहत देने के बारे में हैं क्या कहा है अर्विंद केजरिवाल की पत्नी ने और उन्हों मैं जेल में हूँ, इस वज़े से मेरे किसी दिल्ली वासी को किसी तरह की तकलीफ नहीं होनी चाहिए, हर विधायक इलाके का रोज दौरा करें, और लोगों से पूछे कि उन्हें कोई दिक्कत तो नहीं हो रही, जिसको जो समस्या हो उसे दूर करें, और मैं केवल सरकारी भागों की समस्याओं का समाधान करने की बात नहीं कर रहा, हम ये लोगों की बाकी समस्याओं का समाधान करने की भी कोशिश करने है, दिल्ली के दो करोर लोग मेरा परिवार हैं, मेरे परिवार में कोई किसी वज़े से भी दुखी नहीं होना चाहिए, भगवान सब का भला करें, जैहीं। तो जेल में कैद केजरिवाल इस वक्त चर्चाओं में बने वे हैं, वो जेल में कैद हैं, लेकिन उनकी सक्रियता बाहर पूरी तरह से नजर आ रही है, उनके कामों को जन्दा रखने का काम उनकी पतनी सुनीता केजरिवाल और उसके साथ ही आम आदमी पार्टी के तमाम कारे करता और विधायक कर रहे हैं, और अपने विधायकों को केजरिवाल ने यही संदेश भी दिया है, कि मैं जेल में हूँ लेकिन दिल्ली की जनता के लिया गया है जल्दी उस पर भी कोई फैसला आ सकता है लेकिन आज ये जो केजरिवाल को बड़ी राहत मिली है क्या है इस राहत के माइने और क्या है केजरिवाल की आगे की रंडी ती जिस तरह से वो संदेश पे संदेश भेजे जा रहे हैं और अब आम आदमी पार्टी के एक और राजसबा सांसद संजे सिंग जो जेल में बन थे लेकिन उन्हें का दो दिन पहले जमानत मिल गई और कल वो जेल से रिया हो गए तो इस समय दिल्ली की सियासत जो है उसमें काफी हलचल मची हुई है और इन हलचलों के बीच क्या होगा बीजेपी का और किस तरह आदमी पार्टी किस रंडीती के साथ आगे बढ़ेगी इन तमाम मसलों पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे ओनलाइन एडिटर अमलेंदू पाध है जी अमलेंदू जी आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं इस कारेक्रम में अमलेंदू जी नमस्कार सबसे पहला सवाल तो यही हम सुनीता केजरिवाल के संदेश पर भी हम बात करेंगे लेकिन आज यह जो दिल्ली हाई कोर्ट से केजरिवाल को एक तरह से मानना चाहिए कि बड़ी जीत मिली है क्योंकि हमने देखा अमलेंदू जी कि पिछले हफते याने 28 मार्च को अभी बहुत दिन नहीं हुए एक और याचिका इसी तरह से खारिज कर दी गई थी जिसमें भी यही मांग की गई थी कि अर्विन केजरिवाल को CM पत पर नहीं रहना चाहिए उन्हें आप पत से हटाईए यह मांग अदालत में की गई थी उस वक्त अर्व गुपता ने माप कीजे तो अब इन दो याचिकाओं के इस तरह खारिज होने के बाद और हम यह इस बीद सुन चुके हैं कि वीके सकसेना जो LG हैं उन्होंने यह टीवी के मन से तो यह कहा था कि हम उन्हें सीम पत पर बने नहीं रहने देंगे और उन्हें इस तरह काम करने का हक नहीं है? लेकिन अदालती कारवाई या चानूनी कारवाई अभी तक इन्होंने इस मामले पर कुछ भी नहीं की है. तो क्या ये केवल शिगूपे बाजी है कि ये केवल उनको बयान दे दे कर ये बताया जा रहा है माहौल बनाया जा रहा है कि अर्विन केजरिवाल सीम है लेकिन वो जेल में है तो सीम पत पर बने रहे कर वो कुछ गलत कर रहे है क्या यसा कोई माहौल बनाया जा रहा है अमले जंदा पाइटी के लिए कि इस तरीके की याज का भारती जंदा पाइटी के समस्थे लोग वही लगा रहे हैं और एक माहुल मनाने की यह कुछिस की यारी है कि कोई रूप से कहीं कोई बात देता नहीं है कि अर्विन के जीवाल नहीं जा सकते और अधालाद ने यह वी टिपड़िए कि हम आपने रोज रूज मत बदले हम पहले भी इस तरीके की याज का खालिट कर चुके हैं ऐसा नहीं हो सकता है कि आप पहले आये कुछ कहने के लिए है कि हमारा सम्भिदान ने उस पर कहीं भी स्तरीकी कोई बात नहीं है कि अगर कोई ब्यक्ति करतार है मुक्य मंत्री नहीं रह सकता ऐसा नहीं मुझे ध्यान नहीं पड़ा उत्तर प्लेश के किसी मंत्री का मसला था और उनके उपर वारेंट जाली था और उनका शपतव मंत सेंथिल बाला जी का मामला है सुप्रीम कोड नहीं है जब जो किस पूरा जिए अनहीतिक नहीं है तरीके से तो उसमें फिर अरविंद केर जीवाल की अनहीतिकता और नहीतिकता क्या लाती है अरविंद केर जीवाल इसमें अपनी जगह अन्यतिकता है अगर इडी इस मामले में कोई मनीचेल पगलत ली होती इडी ने कोई पैसा एक रुपया भी अरविंद केर जीवाल के खिलाब कोई सबूत इडी के पास होते कल्वी जो सुनवाई हुई है उसमें इडी कोई सबूत पेशी नहीं कर सकी कहा जरूर है इंकम टेक्स का एक डाटा है तो आपके पास कोई सबूत ही नहीं है तो उन सबूतों के बिना पे यह किस तरहीं किसे बन सकता है तो यह मिलाकर करके नहतिकता नहतिकता है बीच की लड़ाई है कौन कितना नहतिक है बहुत कितने नहतिकता का पज्यान दे रहे हैं तो भारती जनता पाओके की किसी कर नहतिकता नहतिकता की परिभाशात नहीं बना सकती है तो कुल में लाकर कि यह और बड़ी जीत समझा जाएगा कि यह का खारीज हो गई कि अर्विंद के जीवाल को मुख्यमंत्य रहने का अधिकार नहीं है चुकि वह जेल के अंदर है अब यह करता है जैसे आपने कहा कि अलगी बाते तो करते हैं निश्चित वर्ष्ट है कि सरक सब्सक्राइब निकाला करती है इस सरकार में तो मतलब गवर्नर्स जो है वह खुल करके राइदी करने हम लों देखा किस तरीकी से में घाले के गवर्नर थे उनका किस तरीकी से सावजिक बयान था वो इतनी दिंदा हुए उसके बैक्वर्ण करना पड़ा तो इस तरीके की जो चीजी होनी हो यह गवर्नर्स हाब तो खुद कई मामले में फसे हुए यहां के दिन लिए तो यह जिस तरीकी से बाते की यारि यह साब वो जेल से सरकार नहीं चलने देंगे अरे आपको नहीं करने अगर संबिधान के अंदर आपको यह क कर नहीं चल सकती है तो मुझे रखता है कि तुर अंदर दिन के अंदर अगर आपको इतनी आपती दो याचिकाएं दायर हो सकती है अदालत में कि अर्विंद केजरिवाल को मुख्यमंत्री पत से हटाया जाए उन्हें न्याई खिरासत में भेजा जा सकता है एडी की कस्ट है लेकिन इतने दिनों हो गए 15 दिन में क्या सकसेना जी को इतना भी वक्त नहीं मिला कि वो इस पर कोई कारवाई करेंगी आप वो जेल से सरकार नहीं चलने देंगे जबकि हम यह देख रहे हैं कि अर्विंद केजरिवाल जेल से लगातार वो संदेश दिये जा रहे हैं औ मैं जेल में हूँ लेकिन दिल्ली के जनता को कोई तकलीक नहीं होनी चाहिए और आप जाईए और जनता के बीच काम करिये और उनकी समस्याओं का निवारण करिये यह अर्विंद केजरिवाल का आज का संदेश है तो इस संदेश सी जाहिर हो गया है कि दो बाते साफ साफ आगे आएंगी ये बात अब एकदम साफ हो चुकी है और दूसरी बात ये कि अर्विन केजरिवाल किसी भी तरह CM पत से इस्तिफा नहीं देंगे और नहीं उनके पार्टी के लोगों का इस समय कोई ऐसा रुख दिख रहा है कि वो CM पत से इस्तिफा दें और कोई और उनकी ज कुटेंगे इस तरह की बात उन्होंने की क्योंकि अभी इस समय आर्विन केजरिवाल, मनेश्टी सोधिया और सत्येंद्र जैन ये तीन बड़े नेता आहम आदमी पार्टी के इस समय जेल में हैं और संजे सिंग कल जो जमानत पे रिहा हुए हैं वो गए बाकाइदा उन्ह कल सुनवाई पर हमने बात चीत की थी और हमने देख रहे थे कि जो एस जी राजू है वो बिलकुल ठोस दलीले नहीं दे पा रहे थे विशेक मनु सिंग्वी ने जो जो मुद्दे उठाए उन्होंने गिरफतारी के टाइमिंग पर बात की उन्होंने मनी ट्रेल की बात की उन्होंने पुखता सबूतों की बात की लेकिन एक भी उस पे तर्क जो नहीं दे पाया लेकिन अब और कुछ बाते निकल के सामने आई है क्योंकि फैसला अभी सुरक्षित है अभी हमें नहीं मालूम कि दिल्ली हाई कोड का क्या फैसला होने वाला है लेकिन कुछ और बात देता है और कहता है कि मैं चुनाव लड़ना चाहता हूं इसलिए आप मुझे छू नहीं सकते यहां किस तरह का तर्क है मतलब अमलेंदु जी एक निर्वाचित मुख्यमंत्री को आप किसी और चीज से भी उनकी तुलना कर सकते थे लेकिन वहां पर राजू को एस जी से नुकसान पहुचाया जाए तो यहां एक आतंकवादी शब्द का इस्तेमाल करना और जिस पर सिंग्वी ने अभिशेक मनु सिंग्वी जो अर्विन के वकीन है उनका यह जवाब था कि यह क्या है मेरा कहना यह कि अगर कोई एक व्यक्ति एक मुख्यमंत्री सेना के वहा चाहिए अपने पक्ष को मजबूती से रखने के लेकिन आपने अर्विन केजरिवाल की तुन्ला एक आतंकवादी से कर दी जो एक सेना के वाहन को उड़ा देता है आमलिंदु जी इसके पीछे की राजनीती क्या हो सकती है आपकी नजर में कि इसके पिछे की राजी पहले आमाधी पाटि की इस इस्तिमाल करती थी कि वह कांग्रेस वोटों में सेन लगा है और भारती जन्ता पाटि का विरोधी वोट वोट जो है वो बढ़ जा उससे भारति जन्ता पाटि की को फायदा मिले अर्विंद केजीवाल अर्विंद केल जीवाल के साथ इंडिया गैषवंदन में शामिल होते ही एक तरीक तरीक से कहा जाए देश का परिद्र्ष बदल गया सर्मिततरा जी खास्तों से दो बड़े राज्यों का जहां से भारती इंता पाइकी को शत प्रश्र सीटे आती है दिल्ली और गुज्रात से भारती इंता पाइकी को फाइदा इस बात का मिलता था कि भारती इंता पाइकी गुरोधी गोर्ट जो था वो आम आदमी पाइकी कोंगर्स में पढ़ जाता था अब यह इस्तिती बदल गई और जिस तरीके से अर्विंद केजिवाल इंडिया गश्वंदन में शामिल हुए और इंडिया गश्वंदन के सारे लोग अर्विंद नुकसान पहुंच रहा है यह चीज समझ में अच्छी तरीकी से आगई तो अब अर्विंद केजिवाल जिस तरीकी से साथ में हैं इंडिया गश्वंदन के उससे भारती जंता पाइकी को नुकसान होना शुरू हुआ तो अब यह सीधा सीधा प्रहार अर्विंद केजिव कोई कारवाई नहीं होगी सवाई यह सर्मित्ता की कि छोड़ दीज नहीं चोड़ दीज यह उनका मसला है और इंडिया आप्रूवर बनता है वो अपने 11 बयान देता है 11 बयान में से 9 बयान में का कोई नाम नहीं होता है अब लिए अब लेता है अब लिए दोस्तों बयान में उसको तुरंट जवानत भी मिल जाती है उसके सात्वे दिन के बादी यह सारी बात यह कर अभी यह तो यह तरीके सब चिरेवाई की छबी को आपने पहुचाया जाए और यह संतेज देश देनी कोशी की जाएक कि अर तो देशबक्त नहीं हो सकती है तो सवाल क्याते हैं कि हम कच्चा देशबक्त है राश्वादी नहीं कहना है तो मुझे रहता है कि यह वह एक छोटी सी लाइन है जहां से आम आदमी पार्टी और भारती इंता पाइकी को भी अलग करके दिखाया सकता है कि कौन राश्वादी है तो देश्वादी की जो परिभाषा उसमें अलबिंद के जिवाल फिट वैट रहे हैं तो भारती जनता पारटी लगातार अब जो प्रहार कर रहे है वह इस लिए और पर दिख गया कि जानता पारटी के साथ में नहीं है किसी भी तो इंडिया का चुनलन के साथ मजबू को खड़ाब करने का प्यास कि आप जो सिर्फ हमारे मुख्य को आप बदनाम करना चाहते हैं इसलिए आपने गिरफ्तारी की है बिलकुल आतंकवाद से कि तुलना करना आतंकवादी से तुलना करना और उसके बाद उसका एक कृत्य भी बताना कि कोई सेना के वाहन कोड़ा दे यह साफ साफ तौर पर राष्ट्रवाद के मुद्दे को बुनाने की भाजपा की एक कोशिश है लेकिन आम आदमी पार्टी क के कारेकरता जिस तरह से वहां मौजूद थे और उसके बाद संजे सिंग ने जो जोशीला भाशन दिया और उन्होंने साफ साफ यह कहा कि अभी हमारा संगर जारी रहेगा अभी हम रुकेंगे नहीं और उसके बाद उनके तमाम ट्वीट्स आय जा रहे हैं तस्वीर आ रह प्यार जग में जी सके आदमी का खून कोई आदमी न पीसके आदमी न पीसके आदमी न पीसके माली को माली को मजूर के नौकरों हुजूर के फर्क को मिटाएंगे समानिता को लाएंगे रुके न जो रुके न जो रुके न जो रुके न जो गपे न जो मिटे न जो हम वो इंकलाब है जल्म का जबाब है हर शहीद हर गरीब कामी तुपाब है मानते नहीं हैं फर्क हिंदु मुसल्मान का जानते हैं रिष्टा इनसान से इनसान का जाती के धर्म के भाशा और वेस के दुंद को मिठाएंगे समानता को लाएंगे रुके नजो रुके नजो जुके नजो दबे नजो मिते नजो हम वो इंकलाब है जुल्म का जवाब है हर शहीद हर गरीब का हमें तो ख्वाब है तो आपने देखा ये संजे सिंग थे जो कल जेल से बाहर आए और उन्हों ने एक इंकलाबी गीत गाया ये इस तरह की गीत वही लोग गाते हैं जो जनता से जुड़े होते हैं जो जमीन पर काम करते हैं और कल संजे सिंग ने ये बता दिया कि छे मेने तक भले वो जेल में थे लेकिन अब जब वो जेल से बाहर आ गए हैं तो वो वापिस उसी जोश से काम करने के लिए तैयार हैं और यही जोश आम आदमी पार्टी के कारे करताओं में भी कल उन्होंने भरने की कोशिश की आपको बता दूँ कि आज संजे सेंग दो तीन जगहों पर गए एक तो वो उन्होंने हनमान मंदिर पर जाकर पूजा की अपने परिवार के साथ और दूसरा वो मात्मा गांधी क की समाधी राजगाट भी गए और वहां राजगाट से बाहर निकल कर उन्होंने पत्रकारों से कहा कि वो देश में बराबरी और समानता का माहौल लाने के लिए काम करते रहेंगे क्या कहा है संजे सेंग ने इसको भी सुन लेते हैं बजरंग बली जी का दर्सन करने जा रहा हूँ और वहां से फिर बापू रास्ट पिता महत्मा गांधी जी की समाधी पर जाओंगा राजगाट और उसके बाद सतेंजी के घर जाओंगा और दिन में ही किसी समय फिर से आज अर्विन जी के भी घर जाएंगा यह हमारे कारकरताओं का उत्सा है जो यह बताता है कि इस अत्याचार और अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए इस ताना साही के खिलाफ लड़ने के लिए आम आदमी पार्टी का एक-एक कारकरता तयार है और आम आदमी पार्टी का एक-एक कारकरता अपने मुखिया अर्विन केजरिवाल के साथ सीना तान के मजबूती से खड़ा है संजे सिंग ने बता दिया कि आम आदमी पार्टी का एक-एक कारकरता अपने मुखिया अर्विन केजरिवाल के साथ सीना तान के खड़ा है इस पर अदालत ने इस याचिका को खारिच कर दिया दिल्ली हाई कोर्ट ने इस याचिका को वापिस कर दिया और कहा कि हम इस मामले पर सुन्वाई नहीं करेंगे क्योंकि ये फैसला लेने का हक LG का है हर और हम LG को कोई सलाह नहीं दे सकते उन्हें मर्जी तो वो कोट में जाएं तो ये आज दिल्ली हाई कोट की और से बिलकुल उन लोगों को दो टूक जवाब मिल गया है जो बार-बार CM को उनके पत से हटाने की मांग करते रहे हैं अर्विन केजरिवाल को जो चाहते हैं कि वो अब जेल में चले गए हैं तो वो किसी भी तरह CM पत से हट जाएं लेकिन अर्विन केजरिवाल का ऐसा कोई रुख नहीं है और इधर BJP जिस तरह से इस मामले पर गिरती जा रही है ये भी हम देख रहे हैं आमलेंदू जी और कल जब ED इस मामले पर सुनवाई अपना बचावा पक्ष रख रही थी तो वो उससे जो तर्ग दिये जा रहे थे वो बहुत ही लचर तर्ग दिखे जिसमें अभी हमने आतंकवादी वाले मसले पर हमने चर्चा की कल एक और ये बात हुई जिसमें ये देखा गया कि बांसुरी स्वराज जो BJP की कैंडिडेट है समय सुश्मा स्वराज की बेटी है और परिवारवाद का तो मामला खेरी हाँ है ये खर उस पर हम नहीं जाएंगे लेकिन बांसुरी स्वराज एडी की भी वकील रही है और एक दिल्चस्प चीज देखने मिली कि एडी ने अपनी जो लिस्ट दी है उसमें बांसुरी स्वराज का नाम अब खटा दिया है उसका कहना है कि नहीं उनका नाम इसमें नहीं रखा जाए क्या ये बीजेपी की कोई बचाओ की कोशिश है या की बांसुरी स्वराज इस चीज़ को महसूस कर चुकी है कि दिल्ली जहां पर इस समय आम आदमी पार्टी विधान सभाई नहीं लोक सभा में भी मजबूत होती जा रही है और ऐसे में उनका नाम अगर ED की कारवाई में ED के लिस्ट में वकीलों की लिस्ट में आता है तो इससे उनकी उनको उस पर असर पड़ेगा उनके चुनाव प्रचार पर या उनकी जीत पर कोई असर पड़ सकता है इसलिए कि अब आसरी स्वराज अपना नाम हटाना चाहती है इस वामले पर आम आदमी पार्टी के एक और नेता सोमनाद भारती ने आज प्रेस कांफरेंस की और उन्होंने क्या कहा इसको सुनते है लेकिन आज मैं आपके सामने बिल्कुल वो सबूत लेकर करके आया हो जिसके बाद कहीं कोई सक या डाउट नहीं रह जाएगा कि भाजपा ही एडी है और एडी ही भाजपा है जब कल सुप्रिम कोर्ट से आमानी पार्टी के सीनियर नेता मानी संजे सिंगी को बेल मिला उस ओर्डर में कुछ ऐसा देखने को मिला जिससे पूरा देश सक्ते में आ गया कि जो आमानी पार्टी कह रही थी वो सच साबित हो गया कि दो अप्रिल दोयार चोविस का ओडर में आपको दिखा रहा हूं जो रिस्पॉंडनेंट याने एडी उसके पेरेंस में नीचे लिखा है मिस बासुरी सुराज बासुरी सुराज बार्देंदा पार्टी की स्पोक्सपर्सन भी है और लोक्सवा प्रत्यासी भी है अगर एडी को रिपर्जेंट कर रहा है कोट में आमादिपार्टी के नेता के खिलाफ तो इससे बड़ा क्या सबुत होगा कि बीजेपी ने एडी को राजनितिक फाइदे के लिए दुरुप्योग किया और एडी एक राजनितिक विंग के तरह राजनितिक इकाई के तरह भाजबा के लिए काम कर रही है और जब यह बात संग्यान में लाया गया जब यह बाद अस्ट्वीट के मादम से दुनिया को बताया गया तो एडी कोट गई है कि देखिए बेसरीमी की हद एडी कोट गई बताने के लिए कि नहीं नहीं उसका नाम डिलीट किया जाए एपिरेंस लिस्स से उसका नाम डिलीट किया जाए और आज यह बात बियोंड रिजनेबल डावर्ट बियोंड डावर्ट विच फर्म कंविक्शन यह सिद्ध हो गया अमलेंदू जी अभी आपने सुना सोमनाथ भारती का बहुत ही तीखा हमला एडी पर अभी तक तो इदिन आर्विन केज रिवाल और बाकी सब नेता भी यही कहते रहे हैं कि एडी बीजेपी के इशारे पर काम करती रही है लेकिन आज सोमनाथ भारती ने बाकायदा प्रे प्रवक्ता भी हैं लोगसभा प्रत्याशी भी हैं और उनका नाम एडी ने अब हटा दिया अपने वकीलों की सुची से और अमलेंदू जी एक दिल्चस्प बात यह है कि संजे सिंग के मामले में एडी के वकीलों की लिस्ट में दो अप्रेल ही नहीं पांच वरवरी बारा मार्च और 11 सितंबर को भी जो आदेश आये थे उस कोट के उसमें भी एडी के वकीलों की लिस्ट में बासुरी स्वराज का नाम शामिल था लेकिन अब एजनसी कह रही है कि बासुरी का नाम उनके वकीलों की लिस्ट में गलती से जुड़ गया बासुरी स्वराज का नाम और अब एडी बासुरी स्वराज का नाम हटवाने में जुड़ गई है अमलेंदु जी एक किस तरह का खेल देश में चल रहा है कि एडी को ये नहीं मालूम कि उसके वकील कौन है दूर मतलब ये बात तो दूर की है कि वो शराब गोटाले के आरोफियों के खिलाव क्या जुटाती है क्या नहीं जुटाती है किस तरह से जुटाती है अभी उसके वकील कौन है और कौन नहीं है ये क्या मजाग चल रहा है देश में इतने बड़े घोटाले कि अगर आप बात कर रहे हैं तो उसकी जाच के नाम पर ये किस तरह का मजाग है हम लेंदु दूर पिछले महीने के शुरुआत में आतिशी ने प्रेस कॉंफेंस करके वो सारे केस गिनाय थे जिनमें मीनाक्षी जिनमें ये वासरी सुराज उन केसे में पैर भी कर चुकी है तो वह अभी बात करते हैं उसमें लेकिन सवाल ये कि एगी अगर ये जाकर के कह रही है कि साब इ इनका नाम गलती से शामिल हो गया है आपकी सारी काजा जाच के उपर संदेख खड़े हो आते हैं कि आप जाच करनी रहे हैं या उपर से आपको लिखकर क्या आया था आप उसको जाकर कर देते हैं कि हमारे दस वकीलों में से एक वकील जो गलती से इसमें आ गया कैसे गलती प्रस्ताव पारे दोता है कि हमारे जाकर पहले भी करेंगे तो यहां भी जब इडी के जो बड़े अधिकारी रहे होंगे जो कानून को देखते होंगे इन सारी केसिस को उनके उस पर हर्स्ताक्षर होंगे अब यहीं से समझाया सकता है कि आरती जंता पार्टी की सरकार जो इडी के डायक्टर थे पहले संजय कुआ मिश्चा उनको क्यों लगातार एक्स्टेंशन देती रही और क्यों उनको पचानी के लिए सुप्रीम को तो दो जैपी ने ऐसे वो मीदवार को ट्रेट दिया है जो बारबार कोट में देश के खिलाप ख़री हित रही है देश के विरोधियों का बचाव करती रही है मैं बासुरी सुराज की बात कर रही हूं एक वकील जंता के हित्की लगाई के लिए होता है लेकिन वो किसके हक्की मामले में फरा है और बासुरी सुराज इस मामले में उनका बचाव कर रही थी इस मामले में ललित मोदी ने त्वीटर धन्यवाज भी दिया था तो अब सर्मित्या जी आप समझ चाहते हैं कि कि चल रही है जे बिलकुल अम लेंदू जी एक पूरा खेल ही चल रहा है खेल क इसका आधार क्या है और वो वकील कहां से कौन आ जाता है कुछ पता नहीं चल रहा है और यह उस एडी का हाल है गुदेश की जिस पर एक बड़ी जिम्मेदारी है जो समयधानिक संस्ता है जिस पर यह मातुपूर्ण जिम्मेदारी है कि वो अवैद धन के लेंदेन पर जा तो करते रहे और इसके बाद बीजेपी की वाशिंग मेशीन के बहुत सारे पहलू वो सामने आ गये हैं और फुली ऑटोमेटिक बीजेपी के वोशिंग मेशीन किस तरह से काम कर रही है जहाँ यहीं नहीं पता चल रहा है कि एडी में वकील कौन है और इडी को अभी बासुरी स्वराज को दिया गया टिकेट सुश्मा स्वराज की वो बेटी है सुश्मा स्वराज भाजपा की दिगज नेता रही विदेश मंत्री रही अब उनकी डेथ हो चुकी है लेकिन उनकी बेटी अब राजनीती में आई है भाजपा की निगाम में मोधी की निगाम में यह परिवारवाद नहीं है यह मोधी के परिवार का एक नमूना है जहां पर एक नेता के बच्चे को पिकिट दे दी जाती है बिना किसी उसके जनाधार का पता किये लेकिन यहां पर यह दिख रहा है कि आप बासुरी स्वराज को इस मामले से तकलीफ हो सकती है खास तोर पर दिली में क्योंकि दिली विधान सभा में हमेशा आपका पर्चम तीन बार से लहराता रहा है लेकिन इस बार जबकि लोग सभा चुनाओं होने हैं तो ये दिख रहा है कि अर्विन केजरिवाल को जेल में डाल कर बीजेपी ने अपने पैरों पर खुलाड़ी मार ली है और कल जिस तरह से अदिली हाई कोर्ड में अर्विन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी को चुनाओती दी और वहाँ ये कहा कि ये टाइमिंग की बात है और गलत नियत से मुझे इस तरह से गिरफतार किया गया है ताकि मैं लोग समा चुनाओं में न जा पाऊं इन तमाम बातों का बहुत गहरा असर जनता तक हो सकता है इसका अंदाजा बीजेपी को लग गया है और अब बीजेपी डिफेंसिव मोड में आकर खेल खेल रही है ये इस समय नजर आ रहा है इधर हम बात कर रहे थे हम लेंदू जी संजे सिंग की भी कल जो रिहा हुए और उन्होंने आज वो गए राजगाट और राजगाट से बाहर निकल कर संजे सिंग ने क्या कहा इसको एक बार सुनते हैं फिर आगे बढ़ते हैं बापू को हमेशा इसलिए याद किया कि उन्होंने अंग्रेजों के सासन के खिलाफ लड़ाई लड़ी क्यों लड़ी क्योंकि इस वक्त बोलने की आजादी नहीं थी स्वतंतरता के साथ जीने की आजादी नहीं थी और इसलिए बापू ने इस देश को आजाद कराने के लिए अपना पूरा जीवन ने उच्छावर कर दिया आज आजादी के सततर साल के बाद ऐसी परिस्थिति इस देश में पैदा हो गई है हम लोगों ने गांधी जी की समाधी पर ये प्रातना किया कि हे प्रभू हे राष्चपिता जी आप जहाँ कहीं भी है इस सरकार को भी सन्मती दे इस सरकार को भी सद्बुद् upwarddy दे कि वो इस देश के लोगों की आजादी के साथ सतंत्रता के साथ लोकतंत्र के साथ सम्विधान के साथ खिलवार करना बंद करे तो यहां अम्लेंदू जी हमने सुना संजय सिंग को जो ये कह रहे हैं कि सद्बुद्धी दें सन्मती दें आपको क्या लगता है कि हमने देखा कि आम आदमी पार्टी के कार्यालों में अभी जब हमने सुनीता केजरिवाल का भी जो संदेश सुना उसमें एक और भगत सिंग करते हैं और बीच में अर्विन केजरिवाल की सीख्टों के पीछे वाली तस्वीर जो थी यह लग गई है दिवार पर लेकिन गांधी जो हैं अब तक आम आदमी पार्टी के कार्यालों में और उसमें दिवार पर कहीं दिखाई नहीं देते ते लेकिन आज संजे सेंग आम हैं कि आप सबको सल्मती दे अमने दुझे आपकी इस पर टिक पर लेकिन गांधी को लेकर के इस देश में बहुत बहुत होती रहती है और गांधी को लेकर के तमाम लोगों के अपने विचार हो सकते हैं जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के बैनर से और उनके दफ्तरों स गांधी कायब हुए थे अब गांधी की महता जो है वो फिर से समझ में आने लगी है आवा आदमी पार्टी को भी यह अच्छा संकेतों भारती जंता पार्टी की परिशानी भी है सर्मृत्ता जी चूंकि उसे गांधी से प्यार करने वाले और गांधी के सिध्धानतों को म onu कहते हैं oppo savar kala this summer करके नाब बात नहीं करते हैं चुकि कि आपके पास क्वीए सब्सक्राइब आफे तो गांधी आपके चुझी बाहल कर याकर से मजबूरी हो जाते हैं तो इस दिगा शा // संजह सिंग से त्रिक से गांधी के संहाथी पहुंचे हैं गांधी के नमन किया है आंधी की निश्चित तूर पर डेश में इस बात का जीओ कि तमाम लोगों को जो गांधी के प्यार क्रते नहीं जुट इस कि भारती है जन्ता पारिकी की वाज़े से गांदी की में समाधी पे जा रहे है तो निश्चीत तोड़े भारती है इसा तरीकि जुम्रों नहीं करती तो तो सन इया संगा गांदी की वई दभे चैंप पर नहीं आए हैं कि भारती जन्तापार्टी का शुक्रिया राखिया जाए, कि वो और दोगों आज शुक्रिया तकाल को शुर्म करे, और लोग भी गांधी ऍहु कल्य दोगें औरूग्वि. पत्शे तरीके कि उनिताब होगे भारती जन्तापटी किस तरीके से जुल्म करता हुआ है. जनता पार्टी के सामने हमेशा ये बड़ी चुनौती रही है कि गांधी या गोट से हमने देखा कि अभी कलकता हाई कोर्ट के वकील जज जनोंने हाली में भाजपा की सदे सिता ग्रहेंड किया और उनसे भी जब ये सवाल किया गया गांधी या गोट से तो उनको सोचने के लिए वक्त चाहिए था तो ये बिल्कुल जाहिर हो गया कि जो भाजपा के साथ जाएगा वो गोट से का हमायती रहेगा और गांधी वाले दूसरे पक्ष में खड़े रहेंगे और इस देश को गांधी के नक्षे कदमों पर ही चलकर मुक्ती मिल सकती है या हम कहें कि विक ये कहते रहे हैं कि उनकी विचारधारा बिल्कुल साफ है कि जो उनके साथ है याने वो गांधी के साथ है और जो दूसरी और है याने वो संग और गोट से की विचारधारा है वो एक और है लेकिन अमरेंदू जी इस समय आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस एक ही और हैं तो इसका मतलब अब आम आदमी पार्टी में भी एक बड़ा बतलाव हमको आने वाले दिनों में देखने मिल सकता है. सुनीता केजरिवाल का जो संदेश था उसमें पीछे बेशक अभी अर्विन केजरिवाल हैं सीख्षों के पीछे क्या एक वह तस्वीर के भी क्या माइनै हो सकते हैं मुलेंदु जी क्या है जो इस तरह से तस्वीर में बदलाव किया गया मतलब चाहते तो बहु आम आदमी पार्टी के नेता जो आर्विन वैसा ही एक जो उस तस्वीर के सामने बैठ कर यह संदेश पड़ा क्या यह अर्विन केज्रिवाल की और कोई रण नहीं थी है क्योंकि वह जनता की नफ्स पकड़ने में माहर हैं क्या करेंगे आप अब दूज़े निश्वर तोर पर जनता की नफ्स पकड़ने में करते हैं यह साफ समूझ में आ रहा है कि ऑल्रॉब के उपर जुर्म किया जरू आखे जकता है मुझे लगता है कि बारती दाल पायकी की पूरी रणनीती यह है कि जब तक कि दिल्लीका गुजरात का टुनाव पूरा नहीं हो राता तब तक किसी भी लिए कि निकल यह निकल पाइकी की भारती जनता पाइकी को इल्टी पढ़ने जा लिए यह मेरा अपना आखलन है और इस आधार पर मैं कहा हूं कि जनता के बीच में के जिवाल को लेकर के और एक तरहीं से का जानुगती बढ़ती जा रही है जहां अर्विंद के जिवाल के साथ जो लोग है उनके उ पूरा इंगिया गट्वंदन जिस तरीके से रामिल्या मैदान में के जीवाल के साथ खड़ा हुआ और वहां से चैलेंज दिए राहुल गानि ने जिस तरीके से जिन शब्दों का वहां से प्रयोक किया वह साब संदेश गया कि ऐसे मस्नों पे इंगिया गट्वंदन पू जिस पोश्टर पर वह सीख्चों के पीछे सटेक से देखे हुए तो यह संदेश देने का प्रयास है कि परती जनता पाकि किस तरीके से अरुप कर रही से अर्में डाउक बाट बाध के दी और गागर में सागर जीसे का या इंक प्रधामन्ति को कर रहा है अच्छा नहीं क सीधा सीधा हमला ने प्रधानमंति नरेंद मोदी के ओपर किया देखिए सर्मिता जी लड़ाई जो है मुझे रखता है यह व्यक्तियों के लड़ाई होती जा रही है देश चुनाओं में और प्रधानमंति खुद इसको व्यक्तियों के लड़ाई वे तब्दिल कर रहे हैं लड़ाई व्यक्तियों के तौर पर भारती जंता पाईटी पास अकेले प्रधानमंति नरेंद मोदी हैं जबकि इंडिया गटावंदन के पास हर राज्य में एक व्यक्ति प्रधानमंति पत्का उमीद्वार के तौर्व मौदूद है यांद मैं आदमेपाईटी कभी अप ताकत है उसकी ताकत का पूरे तरीके से इस्तेमाल भारती जनता पार्टी को सरकार से हटाने के लिए किया जाए मुझे रखता है सर्मित्या जी कि आचाहे वह आदमी पार्टी हो चाहे इंडिया जुन्दन के दूसरे दलो वह एक बहुत सथी होई रणनीती के तहट अपकाम कर रहे हैं भारती जनता पार्टी के इस रणनीती को समझ नहीं पार है और जो अपनी रणनीती बना रहे है उसमें खुद रस्ते चले आ रहे हैं बिलकुल अमलेंदु जी मोदी खुद कहते थे कि एक अकेला सब पर भारी और वैसा लग रहा है कि मोदी अकेले ही बीजेप पर बहुत भारी पड़ते जा रहे हैं अगर बीजेपी दस साल मतलब मोदी के नेतरितों में कुछ काम हुआ होता उन कामों को गिना पाती तो हो सकता था उसके आधार पर वो अपने लिए वोट मांग सकते थे लेकिन इस बार फिर जब तीसरी बार मौका आ रहा है उन्हें चुनाओं में उतरने का तो ऐसा लग रहा है कि उन्हें विपक्ष के नेताओं को निशाना बनाने के लावा और कुछ नहीं सूज रहा है कल जिस तरह से दिल्ली हाई कोर्ट में एसजी राजू ने एडी का पक्ष रखते वे अर्विन केजरिवाल को आतंकवादी बताया और जिस तरह से उन पर अत्याचार कहना चाहिए क्योंकि एक निर्वाजित मुख्यमंत्री को ही आपने जेल में नहीं डाला बलकि आपने लोकसभा चुनाओं के वक्त एक पार्टी के मुख्या को जेल में डाल कर और उसके और बड़े नेताओं को जेल में ये कोशिश की क कि वह पार्टी किसी तरह चुनाओं में कमजोर हो जाए जुनाओ प्रचार में अपनी टाकत के साथ नहीं उत्रे कॉंग्रेश में हमने देखा कि आइटी कि मार करके उसको इस तरह से बोक वोशुष की कॉंग्रेश को कमजोर करने के हाला कि पिछले hazards के पक्ष्में एक बड़ी जीत हुई और इन दो हफ्तों में मतलब एक हफ्ते में दो बार केजरिवाल को भी दो बड़ी जीते इस तुक्तावर पर मिली है कि 28 मार्ज को उनके CM पत से हटाने की जो बात हो रही थी वो एक याचिका खारिज हुई आज फिर एक और याचिका जो थी वो भी खारि मिली दिल्ली हाई कोर्ट में आज फिर एक याचिका दायर की गई जिसमें ये मांग की गई थी कि अरविंद केजरिवाल को CM पत से हटाया जाए क्योंकि वो जेल में है और वो जेल से काम नहीं कर सकते इस पर आज दिल्ली हाई कोर्ट की मुक्षिनाय दीश कारवाइक मुक पादें आप चाहे तो बने रहें पत पर ये केजरिवाल के लिए बहुत बड़ी जीत है और आपको याद दिला दें कि 28 मार्च को सुर्जीत सिंग यादव ने भी ऐसी ही एक पी आई याने जन्हेतियाची का दायर की थी और जिसे हाई कोट ने इनी आधार पर खारिज कर रखना चाहिए तो इस बात का भी अपने तरह किस है आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये बात किस लिए कही गई किस संदर्द में कही गई अब इसके अलग-अलग interpretation हो सकते हैं और ये कह रहा है कि ये केजरिवाल को नसीहत है लेकिन दूसरी और ये बात बीजेपी के लिए नसीहत हो सकती है कि आप इस समय अब एक राश्ट्री हित के बारे में सोचें कि जिस मुख्यमंत्री को निर्वाचित किया है इस देश की दिल्ली की दो करोड जनता ने आप उसे किस तरह जेल में भी रहकर आप ये मना कर रहे हैं कि वो सीम ना बना रहे ये गलत बात है ये पोर याचिका पर तीन घंटे तक सुनवाई की थी जिसमें अभी शेक मनों सिंग्भी ने ये बात उठाई थी कि क्यों केजरिवाल को गिरफतार किया गया है उनका दोश क्या है मनी ट्रेल कहा है अमलेंदू जी कल एडी ने इस पर कोई क्या जवाब दिये इसके कुछ- कहा गया कि आयकर विभाग के कुछ-कुछ सबूत है बात ये भी थी कि एडी शायद उसको अर्विन केजरिवाल का एपल कोन है जो आइपोन वो उसको खोल नहीं पा रही है उनसे पासवर्ट मांग रही है और उसने एपल से भी ये खबर थी कि संपर्क किया था कि आप इस के मीडिया की निगाहे रहती हैं अमेरिका जर्मनी और यूनाइटेड नेशन के बाद बहुत सारे मामले अब इस तरह से हो रहे हैं दिल्ली में जिस पर और भी देश आवाज उठा सकते हैं और आप कहां तक लोगों को दूसरे देशों को आप बिलकुल ये सला दीजे ये नसीहत दीजे कि आप हमारे आंतिक मामलों में दखल ना करें लेकिन जहां इस तरह लोकतंत्र पर हमला होता दिखेगा तो क्या दुनिया के जो वाकई लोकतंत्रिक देश हैं वो चुप बैठेंगे अपर इंदुजी क्या किसी न किसी तरह से टिपणिया नहीं की जाएंग देदी और इसे एक मुद्दा बनाया उन्होंने मेरेट की रैली में तमिलनाडू का मुद्दा उठाया और उसको इस मामलों को आगे बढ़ाया जा रहा था तो उस पर अब श्री लंका के सरकार ने अभी तक श्री लंका सरकार की और से कोई बयान नहीं आया लेकिन महां के मीडिया ने इस बात को बहुत प्रमुकता से उठाया और इसमें साफसाफ मोडी की आलोजना की कि तमिलनाडू में चुनाव है यहने लोग सवा चुनाव है और तमिलनाडू में बीजेपी की स्थिती अच्छी नहीं है इसलिए अब इस मामले को उठाया जा रहा है तो संत्रिक चविभी कहीं न कहीं उस पर भी कोई चोट लगेंगी यह मुदी की अपनी कोई साफ नहीं है पहली बात तो यह मुदी की कोई साफ है वह भारत की प्रहानमंती के तोर पर साख है वरना इनी मोडी के वीजा जो था अमेरिका देनी से मना कर दिया था जब सबसे बड़ी बात यह कि अपने पिछले दस वर्षों के कारेकाल में भारत की छवी को बुरी तरीके से लुक्सान पहुंचाया है अब हम लोगों ने कल भी बात की थी कि अभी लिए प्रभाव शाली देश उनमें भारत पहले से लेके दसवे नंबर तक भारत शामिल नहीं नहीं है तो भारत बाहर हो गया है तो उनकी कोई नहीं है निश्टर तोर पे प्रधानमंति नर्यमोदी की कारप्राली भारती जंतापार की सरकार की जो कारिश्यली है वह भारत के लोकतंत्त की चभी को बुली तरीकी से धुमिल कर रही है मुझे रखता है स्विकता जी की यह साइट संग जो है वह हमारे आंतरिक मामलों में हस्तक्षे बहुत कर रहा है और उसको बयाद जाई करने पर अमेरिका कहा रहा है हम जो भारत के अंदर जो जाते हैं तो यह सारी तौर पर प्रधान मंती रहते हैं भारत की चविक नुखसान पहुचा है और इसकी भरपाई तभी रहे सकती ही जब पुराने रास्ते पर लोके अब यह जन्ता यूपर है सिर्फित्ता जी कि वह सत्ता में लेकर आती है कि अगर इस देश्की जंता भारत की उश्टा से बाहर करना वह अब यह देश्की जंता के ऊपर हम लोग तो कस नहीं कर जगे जा रहा है मह catching उसके आने वाले दिनों में क्या पर लाम हो सकते हैं चीज簡gos nhất में पहुंचाता है भारती केवल जनता पर नहीं पड़ा है कि केवल उसके रोजगार नहीं चीने गए है या वो गरीब और गरीब नहीं होती गई है बल्कि बहुत सारी चीजें जो है इन दस सालों में कमजोर हो चुकी है और सबसे बड़ी चिंता यह है कि अगर हमारी समयधानिक संस्थाएं अगर हम किस तरह से संभालेंगे क्योंकि बात अगर आप हम कर रहे हैं कि अब चुनाव होने शुरू होने वाले हैं बहुत पंद्रा दिन रह गए हैं आज चार अप्रेल है और निस अप्रेल को पहले चरण का मद्दान शुरू हो जाएगा और इस समय चुनाव आयो पर जिसने आज भी एक यह बयान दिया है कि हम बिलकुल ऐसा चुनाव कराना चाहते हैं जो बेदाग रहे लेकिन यह बेदाग कैसे रहेगा यह भी इस समय बड़ी चुनावती है क्योंकि यहां किवल एक एक मामले नहीं है इन सारे मामलों को इस समय देश में जिसनी चीज़े चल रह है एक मामला है इडी का जिस पर यह बात चल रही है कि किस तरह वो विपक्षी नेताओं पर लगातार दविश देती आ रही है दोजार चौदा से लेकर अभी तक एक सो एक विपक्ष के नेता हैं उन पर यह कारवाई हुई है और कल की एक रिपोर्ट थी कि 25 नेता विपक् आया है जिन से इलेक्टरोल बॉंड किसी ने किसी तरह से बीजेपी को मिले और इस जो दिल्ली शराब घुटाले की बात हम कर रहे हैं जिसमें अर्विंच केश्रिवाल ने कोट के अंदर खड़े होकर जच के सामने यह बता दिया कि यह पैसा बीजेपी के पास है शरत रे को बाद में जमानत मिल जाती है वो सरकारी गवाब बन जाते हैं और फिर वो पैसा और पिर अर्विंच केश्रिवाल जेल पहुच जाते हैं तो यह इलेक्टरोल बॉंड का मामला कहीं न कहीं एडी से जुड़ता दिखाई दे रहा है तीसरी चीज है चुनाव आयो चुना इन्वर्टेट कॉमास में कहना चाहिए जिन पर निगाहें हैं तो इस समय इवीम को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं और सुप्रीम कोड ने एक याची का पर सुनवाई को मनजूरी दे दी है जिस पर अगले हफते सुनवाई होनी है वीवीपैट का पूरा मिलान हो यह कहा जा कि आप इस पर जल्दी सुनवाई कीजिए क्योंकि चुनाव होने के बाद अगर यह इस पर कोई पैस लाएगा तो उसका कोई अर्थ नहीं रह जाएगा अमने दुझे आपको क्या लगता है क्या इस समय सुप्रीम कोड कोई ऐसा बड़ा कदम उठा सकता है हाला कि मामला को पारे में कहीं किसी तरह का कोई आंदोलन फड़ा होना या कोई जागरुपता फैले की इसमें अमने दुझे लेकिन उनके आधार दूसरे थे जिनके आधार पर वो याचकाएं उनका आधार यह था कि बदले बैलेक्स से चुनाव करा जाए या महरा फेली हो सकती है इसकी यह इस तरीके के आउज अब जो याचका दाएर होई है जिस पर सुनवाई करना है सुप्रेम कोट को वह याचका यह है कि आप जो वीवीपेट्ट की परची निकलती है एक तो आदमी के हाथ में दी जाया है वो देखे कि उसकी परची निकली है उसकी हाथ में आउफ में प्रची जो इसमें रखता है यह जो परची निकलेगी इस में कोई इस तरीकी की चीज़ होगी नहीं कि आपको ज्यादा समय लगा क्यों कि माली जी अगर दस उम्मीद्वार खड़े हुए और दस उम्मीद्वार परची निकल परची दिखा होगा ना कि ये कांगेस्ट की सपाई की बस पाई की और आवादी पाटी यह रखते जाओ फिर सारी उसकी उठा क अब यह जो समय बादा जो आधार है जुनायों का साब बहुत समय लगता है यह मुझे लगता है सुप्रीम कोट में जाकर के खारी हो जाएगा दूसा यह बहुत तर्ग महत्कूर तर्ग तर्ग दिया गया है कि जब आपने कई हजार करोड़ों रुपया खर्च करके आपन करते थी तो चुनायों होना चाहिए चुनायों जो आउपर जिसरा बनती हो निश्वक्स तरीका से चुनायों को यह कुछ संदेव तो नोकतंत के प्रक्रिया को नकित्त है तो संद्धता चाहिए मद में पैदा होते हैं उससे भारती जनता पार्टी और इमानदाली जीत करके भी आती है तब भी जनता की मन में पार्टी पार्टी वास्तव में जीत करके आ रही है और उसका इतना जनाधार है तो वोटिंग करा लीजे आप किसी भी तरीकी से से काउंटिंग कराने के लिए तो अब जाकर कि उनको पातिया रखनी है कि वो अगर यह काउंटिंग कराना क्यों नहीं कराने के तयार है तो देश के अंदर एक बड़ा पदलाव देखने को मिलेगा और जो नारे अभी तक लगाते रहते हैं कि इतने पार उतने पार वह सब जो है मुझे रखता है सौ सीटों के लिए संगर्श करते हूं नजर आएंगे अगर सुप्रीम कोट इस तरह की कोई आदिश दे देता है कि हंगेट परसेंट मशीनों से परची निकलेगी उसकी गिंतियों मद्दाता के हाथ में वो पहले परची दी जाए वो देखे कि उस कासी हलचल मची हुई है क्योंकि चुनाव का वक्त है तो अभी तक यह होता है कि कोई नेता इधर से उधर जा रहे हैं तो यह पार्टी कमजोर हुई फलाना पार्टी मजबूत हुई इस तरह की चर्चाएं चलती रहेंगी जब तक लोगतंत्र कायम रहेगा तब तक यह च करते हैं और किस तरह आप उन लोगों को सपोर्ट करते हैं जो लोगतंत्र के लिए लड़ रहे हैं और उन मुल्यों को आप बना कर रखना चाहते हैं जिन मुल्यों के कारण आज भारत उस मकाम पर पहुचा है जहां पूरी दुनिया में उसकी एक अलग इस्जत बनी हुई कर दिये अब आप उन देशों को आप नसीहत दे सकते हैं उनके राजदूतों को बुला कर आप तलब कर सकते हैं कि आप वो पूछ सकते हैं कि आपने ऐसा बयान क्यों दिया लेकिन सबसे पहली बात यह है कि आपने खुद आपने ऐसा माहौली क्यों बनने दिया कि दूसरा आपकी कमी दिखाए और उस पर सवाल उठाए तो यहां एक बड़ा सवाल इस समय निश्वक्ष चुनाव होने का है और पूरी दुनिया को यह दिखाने का है कि भारत में अभी भी लोकतंत्र कायम है बचा हुआ है और मजबूती से खड़ा हुआ है यह एक बड़ा सवाल यह किसे ग्रफतार किया मेरी ग्रफतारी का कोई आधार नहीं है इस पर दिल्ली हाई कोट का बड़ा पैसला आना है कि जी सर्मित्रा जी का हम लोगों से संपर्ट तूट गया है तो कुल मिला के हम लोग बात अभी यही कर रहे हैं कि किस तरीके से अर्विंद के जिवाल की हाई कोट से बड़ी जीत हुई है देश के सामने इसमें क्या-क्या समस्याइं हैं और किस तरीके से यह समस्या अभर्ष जो है वो भारती जनता पार्टी और इंडिया गश्वंदन के बीच में बढ़ता चला जा रहा है कुल मिला करके हम इसी पर अभी तक चर्चा कर रहे हैं हमने अभी तक चर्चा की कि किस तरीके से अर्विंद के जिवाल को जिस तरीके से परिशान करने की कोशिश कि जा रही है और जिस तरीके से आर्विंद केजवाल की ऊपर कोसने की कोशिश की जा रही है उसके लाई समग्षा करने के कोशिश की है कि इस अदालती क्षे कितना घ्रष्टाचार के खिराब राइये है और कितना यह राजनीतिक मामला है लिए भारती जनता पार्किल के नेताओं के बयानों से भी समझाया सकता है खुर अर्विंद के जिवाल के जो वकील है अभिशेक मनु सिंग भी उन्होंने कर हाई कोट में जिस तरीके से अपनी दलीले रखी और उन्हें कहा कि यह सिर्व हम मेरे मुवक्ति पर यार्विंद के जिवाल को बेज़त करने के लिए अपनी अग्रफतारी की है उससे अच् सुप्रीम कोट ने आमाधनी पार्टी के नेता संजय सिंग को जमानत दी और एटी से यह कहा कि अगर आपके पास कुछ सबूत है तो आप वह सबूत लेकर आईए जिस आधार पर आप इस केस को आग्या बढ़ाना चाहते हैं वरना हम जो है इसकी मेरिट के आधार पर अप अधियर यह इस पर विचार करती हुए हूँ सर्मिंद्ध करेंगी की और इडी चुनावायोग सब पर हमने चर्चा की और अब हम सब के सामने एक बड़ा सवाल अब ये बना हुआ है इस मामले पर सब की निगाह बनी हुई है कि आज हाई कोर्ट से क्या अरविन केजरिवाल को कोई दूसरी बड़ी राहत मिलती है और इसके साथ ही निगाह इस तरह बनी रहेगी और हम लगातार आप से इसी तरह खरी खरी चर्चा करते रहेंगे आज के इस कारेक्रब में हम से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया